हेलो एवरीवन, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो से जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं WASTE WATER STORY 7th Science का जो चैप्टर है उसके question - answers. तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, question - answers डिस्कस करेंगे। Now first question है जो आपका एनसीईआरटी में भी दे रखा है, ये उसी का पार्ट है, fill in the blanks. Cleaning of water is a process of removing. मैंने इसके आंसर लिख रखे हैं बट आपको खुद भी सोच के लिखना है कि जब हम बात करते हैं वाटर को क्लीन करने की, तो क्लीनिंग ऑफ वाटर एक प्रोसेस है जिसमें हम रिमूव करते हैं। क्या रिमूव करते हैं जब हमें वाटर को क्लीन करना होता है? What do we remove? Pollutants. तो इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, इसका आंसर क्या हो गया, पॉल्यूटेंट्स। तो cleaning of water is a process of removing pollutants. Now B part है, waste water released by house is called. जो भी घर से WASTE WATER जाता है, जो भी घरों से WASTE WATER रिलीज होता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं सीवेज। क्या बोलते हैं? सीवेज। तो ये हो गया सेकंड का आंसर, that is B का। आप इसको यहाँ पे अपने आप फिल कर लेना जब भी पढ़ोगे। उसके बाद है dried dash is used as manure. Manure क्या होता है? खाद काइंड ऑफ होती है ना, जब प्लांट्स में या किसी भी चीज़ में हमें डालना होता है तो एक तो फर्टिलाइजर्स होते हैं, एक मेन्योर हो गया कि खाद डाल देंगे ताकि जो भी उसकी क्वालिटी है वो बेटर हो जाए, वो मतलब अ, जिसे कहते हैं ना कि, अ, जिसे कहते हैं न्यूट-, अ, जिस जो भी चीज़ है उसकी इम्पोर्टेंट, जो उसको चाहिए ग्रो करने के लिए वो उसको मिल जाए। तो जो ये स्लज होता है ना, ये मेन्योर का काम करता है, ठीक है। जब ये पूरा रिमूव हो जाता है वहाँ से, हम सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट से इसको रिमूव कर लेते हैं या WASTE WATER ट्रीटमेंट प्लांट से इसको रिमूव कर लेते हैं, इसके बाद इसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं जिससे क्या होता है, ये मेन्योर का काम कर लेता है। Now drains get blocked by, जो ड्रेन्स होते हैं, नाले होते हैं, वो किस चीज़ से ब्लॉक हो जाते हैं? कई बार they get blocked by chemicals and sometime they get blocked by kitchen waste. Kitchen waste की वजह से कई बार जो ड्रेन्स होते हैं they get blocked. Now let's move to the next question. ये तो बहुत ही ईजी था। मैंने क्या किया है, आपका क्वेश्चन भी एनसीईआरटी का है तो, अ, इसके कुछ पार्ट जो इसका ये आप देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा, ये भी मैंने आपकी बुक से उठाया है, ठीक है। Now what is sewage? Explain why it is harmful to discharge untreated sewage into rivers or seas. सबसे पहली चीज़ है कि सीवेज क्या होता है और ये हार्मफुल क्यों होता है डिस्चार्ज करना, मतलब रिलीज करना अनट्रीटेड सीवेज को। जो सीवेज ट्रीट नहीं हुआ है उसको रिवर और सीज में जो हम रिलीज करते हैं वो हार्मफुल क्यों है। Sewage is waste water released by homes, industries, hospital, offices and other users. Sewage क्या होता है? जब WASTE WATER रिलीज हो जाता है घरों से, इंडस्ट्रीज से, हॉस्पिटल से, ऑफिसेज से और बाकी यूजर्स से। मतलब देखो, पानी का यूज़ हर जगह पे होता है, तो घरों से जो पानी जा रहा है, इंडस्ट्री से जो पानी जा रहा है या ऑफिस से जो पानी जा रहा है, उसमें बहुत सारा वेस्ट मटेरियल होता है। तो ये सारा का सारा क्या कहलाता है, सीवेज कहलाता है। इस, इसके अंदर रेन वाटर भी आता है जो कि स्ट्रीट से रन डाउन होता है। कई बार क्या होता है, जब हैवी रेन हुई, बारिश आई, पूरा उस फ्लोर से जो आपकी रोड है वहाँ से होते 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 वो अंदर घुसी, तो वहाँ से ये आता है the water that washes off road and rooftop carry harmful substances with it. ये जो वाटर होता है ये क्या करता है, अपने साथ जो रोड्स होती हैं या समझ लीजिए छत पे पानी गिरा, वो पानी अपने साथ डर्ट लेके आता है, गंदगी लेके आता है। तो ये वाटर वॉश ऑफ करता है रोड्स को, रूफटॉप को, और अपने साथ हार्मफुल सब्सटेंसेस को लेके आता है। सीवेज एक लिक्विड वेस्ट है, it is a liquid waste, क्योंकि उसके अंदर वो यूज का तो है नहीं पानी। Most of it is water which has dissolved and suspended impurities. इसमें मोस्टली क्या होता है, पानी होता है जिसमें डिसॉल्व्ड या सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज होती हैं। फिर से पढ़ो, most of it is water, most of जो इसमें होता है वो वाटर होता है जिसमें डिसॉल्व्ड या फिर मतलब पूरी तरह से घुली हुई या सस्पेंडेड इम्प्योरिटीज होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है why it is harmful to discharge, मतलब कि हम उसको ऐसे ही अनट्रीटेड, जिसपे कोई ट्रीटमेंट नहीं हुई, जो ऐसे का ऐसा सीवेज है उसको हम रिवर्स या सी में क्यों नहीं छोड़ सकते। सीवेज कंटेन हार्मफुल सब्सटेंसेस, हम क्यों नहीं छोड़ सकते, क्योंकि उसमें बहुत सारे हार्मफुल सब्सटेंसेस होते हैं एंड डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म, ऐसे चीज़ें होती हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिससे बीमारियां होती हैं। Hence, it is dangerous to release untreated sewage into water bodies. इसीलिए थोड़ा सा ये डेंजरस है, it is not good to release this untreated sewage into water bodies. इसलिए हमें ये जो अनट्रीटेड सीवेज होता है जिसका ट्रीटमेंट नहीं हुआ है उसको वाटर बॉडी में रिलीज नहीं करना चाहिए। समझ में आया? नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। Why should oils and fats be not released in the drain? यानी कि जो ये ऑयल होते हैं और फैट्स होते हैं इनको ड्रेन में क्यों नहीं रिलीज करना चाहिए, इनको क्यों नहीं हमें ड्रेन में जो नाले वगैरह होते हैं इसमें छोड़ देना चाहिए। Cooking oils and fat should not be thrown down the drain, मतलब कि ये जो कुकिंग ऑयल्स होते हैं, फैट्स होते हैं, इनको ड्रेन में नहीं फेंका जाना चाहिए। They can harden and block the pipes, वो हार्ड हो सकते हैं समय के साथ, टाइम के साथ वो थोड़े हार्ड हो जाएँगे और पाइप को क्या कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे, तो इजीली कोई भी चीज़ पास ऑन नहीं हो पाएगी। In an open drain the fats clog the soil pores reducing its effectiveness in filtering water. तो जब ओपन ड्रेन होती है उसमें जो ये फैट्स होते हैं ना, ये क्लॉग कर देते हैं, रोक लेते हैं सॉइल के पोर्स को, एंड उससे क्या होता है, जो वाटर को फिल्टर करने की इफेक्टिवनेस है कि जितना अच्छे से ड्रेन पहले वाटर को फिल्टर कर पा रहा था अब वो नहीं कर पा रहा। ठीक है, throw oil and fats in the dustbin, हमें कहाँ फेंकना चाहिए, उसको डस्टबिन में फेंकना चाहिए, ड्रेन में नहीं फेंकना चाहिए। ठीक है, this question is clear. Now Describe the steps involve in getting clarified water from waste water. हमें अच्छा साफ पानी, चलो अच्छा भी तो नहीं लेकिन साफ पानी जो WASTE WATER होता है उसमें से कैसे मिलता है। Waste water is pass through bar screens. क्या होता है, ये जो WASTE WATER होता है ना उसको बार स्क्रीन से पास किया जाता है। बार स्क्रीन में क्या होता है, जो लार्ज ऑब्जेक्ट होते हैं जैसे कि बड़े-बड़े से कुछ पॉलिथीन हो गई, प्लास्टिक पैकेट्स हो गए, कैंस हो गए, वो वहीं की वहीं निकल जाते हैं उस बार स्क्रीन के थ्रू। देन आता है water then goes to a grit and sand removal tank. फिर वाटर कहाँ जाता है, एक ऐसे टैंक में जाता है जहाँ पे ग्रिट या छोटे-छोटे पत्थर या सैंड को रिमूव किया जाता है। The speed of the incoming waste water is decreased to allow sand, grit and pebbles to settle down. जो स्पीड होती है आने वाले WASTE WATER की, the speed of the incoming waste water is decrease, उसको थोड़ा धीरे किया जाता है उस स्पीड से जिस स्पीड से वो पानी आ रहा है, ताकि जो ये सैंड है, ग्रिट है और छोटे-छोटे, छोटे-छोटे कंकड़ वगैरह हैं वो नीचे सेटल डाउन हो जाए। तो पहले उन्होंने कहाँ से पास किया, बार स्क्रीन से, उसके बाद grit and sand removal tank, और वहां पे उसको अपने आप सेटल डाउन होने का चांस देते हैं। The water is then allowed to settle in a large tank, यानी कि बड़ा सा टैंक होगा जो बीच की तरफ स्लोप्ड होगा, sloped in the middle. Solid like faeces settle at the bottom and are removed with a scraper. फिर जैसे कुछ भी वेस्ट होगा, ह्यूमन वेस्ट होगा, एक्सक्रीटा होगा, ह्यूमन एक्सक्रीटा होगा, वो क्या होता है बॉटम में सेटल हो जाता है और उसको रिमूव कर दिया जाता है with the help of a scraper. ठीक है, दिस इज द स्लज। जो ये फीसेस है, ह्यूमन एक्सक्रीटा, जो भी वेस्ट निकला, इस सबको स्लज बोला गया है। A skimmer remove the floatable solid like oil and grease. समझ लो जो भी वेस्ट था वो नीचे यहाँ सेटल हो गया, ठीक है, क्योंकि इसने क्या बोला था, स्लोप टुवर्ड्स द मिडल, तो ये लार्ज टैंक बीच में स्लोप्ड होता है, तो यहाँ पे तो ये सब रिमूव हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, इसने क्या बोला, अ स्किमर। स्किमर क्या होता है, ऐसे बीच में होता है, वो क्या करेगा, वो जो भी फ्लोटेबल चीज़ है, जैसे कि समझ लो, बहुत ही वैसा एग्जाम्पल दे रही हूँ, अगर आपको बट कुछ भी मलाई वगैरह होती है ऊपर आ जाती है ना, मक्खन निकालते हो तो दूध नीचे रह जाता है, मक्खन ऊपर आ जाता है, तो वो स्किमर क्या करेगा, जो फ्लोटेबल सॉलिड्स हैं जो पानी से हल्के ऊपर है, ऑयल और ग्रीस, उनको निकाल देगा। Water so cleared is called clarified water. जो ये पानी है इसको हम क्या बोलते हैं, क्लैरिफाइड वाटर बोलते हैं। देखो आपको यहीं तक बताना था कि क्लैरिफाइड वाटर कैसे मिलता है उससे, WASTE WATER से, आपको सिर्फ इन तीन स्टेप तक बताना था, बट आगे के भी स्टेप्स हैं, मैंने लिख दिए हैं आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए ताकि आप लोग समझ पाओ। ठीक है, उसके बाद होता है कि क्लैरिफाइड वाटर के अंदर एयर पंप की जाती है ताकि एरोबिक बैक्टीरिया ग्रो करे, और ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये human waste, food waste, soap, other unwanted matter को धीरे-धीरे क्या करते हैं, कंज्यूम करना शुरू करते हैं, खाना शुरू करते हैं।
और कई सेवरल आवर्स के बाद जो सस्पेंडेड माइक्रोब्स होते हैं वो बॉटम के, सॉरी टैंक के बॉटम में क्या हो जाते हैं, सेटल हो जाते हैं। बट द थिंग इज, जो क्वेश्चन आपको पढ़ना था वो यहाँ तक पढ़ना था। Okay, now what is sludge? Explain how it is treated. Sludge is the collected solid waste from the waste water. जो भी वेस्ट आपका निकला कहाँ से, जो WASTE WATER ट्रीटमेंट हुई उसके बाद जो सॉलिड वेस्ट निकला, जैसे ह्यूमन फीसेस थे, है ना, हमने पढ़ा था ना, जो भी ह्यूमन वेस्ट था जो बायोडिग्रेड हो जाए उस सबको हमने क्या कर लिया, अलग कर लिया। Sludge is decomposed in a separate tank by the anaerobic bacteria. ये जो स्लज होता है ये अलग से एक अलग कंटेनर में इसको डिकम्पोज किया जाता है, नेचुरली खत्म किया जाता है by with the help of bacteria. Now activated sludge जो बच जाता है ये सब डिकम्पोजिशन होने के बाद, हर चीज के बाद, उसको हम यूज कर लेते हैं एज मेन्योर, जो क्वेश्चन आपने पहले कवर किया। Untreated human excreta is a health hazard, explain. यानी कि जो ह्यूमन एक्सक्रीटा जिसको ट्रीट नहीं किया गया, जो आपके WASTE WATER ट्रीटमेंट प्लांट में भी नहीं गया, जो ऐसी नदियों के आसपास इधर उधर कहीं भी कोई कर देता है, वो बहुत ही हार्मफुल है। क्यों है? क्योंकि उसकी वजह से कई सारी डिजीजेज होने के चांसेस रहते हैं और उसकी वजह से हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने के भी चांसेस रहते हैं। It pollute water, air and soil. किसको पोल्यूट करता है ये? पानी को, एयर को और सॉइल को ये पोल्यूट करता है। The polluted water contain disease causing microbacteria. ये जो पॉल्यूटेड वाटर होता है ना, जब इसने इस एक्सक्रीटा ने पा, पानी को पॉल्यूट कर दिया तो इस पॉल्यूटेड वाटर में क्या होगा, डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया होंगे जो कि कई सारी बीमारी फैला सकते हैं। अलग अलग बीमारियां फैलती हैं पानी से, बहुत सारी बीमारियां फैलती हैं, तो वो इनकी वजह से होती हैं। नाउ दो केमिकल जिससे वाटर को डिसइंफेक्ट किया जा सकता है, यानी कि वाटर जैसे समझ लीजिए खराब है, थोड़ा भी उसमें कुछ केमिकल है, उसको ठीक किया जा सकता है, क्लोरिन एंड ओजोन, ठीक है। These are the two chemical that are used to disinfect water. Explain the function of bar screens in a waste water treatment plant. हमने पहले भी पढ़ा है इसी वीडियो के अंदर कि जो बार स्क्रीन होते हैं वो लार्ज ऑब्जेक्ट्स को रिमूव कर देते हैं, जैसे कि sticks, cans, plastic packets, napkin, ये सब रिमूव हो जाते हैं with the help of bar screen. Explain the relationship between sanitation and diseases. उसके बाद क्वेश्चन आता है explain the relationship between sanitation and disease. तो मतलब है कि आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है कि क्या रिलेशन है सैनिटेशन और डिजीजेस के बीच में। देखो, poor sanitation and contaminated drinking water, sanitation से रिलेटेड सारी चीज़ें आ जाती हैं, साफ सफाई हो गया, प्लस जहाँ पे भी ह्यूमन वेस्ट डिस्पोज होता है आपकी वो प्रैक्टिसेस कैसी हैं। तो अगर सैनिटेशन काफ़ी पुअर है और वाटर भी कंटेमिनेटेड है, कंटेमिनेटेड मतलब गंदा है, तो वो बहुत बड़ा कारण है डिजीजेस के होने का, ठीक है। तो एक पॉइंट हो गया पुअर सैनिटेशन, दूसरा हो गया कंटेमिनेटेड ड्रिंकिंग वाटर।
A very large fraction of our people def- uh, defecates in the open or dry riverbeds, on railway tracks, near field and many a time directly in water. इसने क्या बोला है, बहुत ही लार्ज नंबर ऑफ हमारी मतलब पॉपुलेशन है जो खुले में, जिसे कहते हैं ना डेफिशिएट, डेफिसेट करते हैं, लाइक खुले में शौच करते हैं, ऐसे आप बोल सकते हो, या फिर जो सूखे पड़े हुए रिवर बेड्स हैं जहाँ रिवर जाती है वहाँ पे करते हैं, रेलवे ट्रैक्स पे या फील्ड के पास में, या कई बार directly they do it in the water. Untreated human excreta is a health hazard. मतलब कि जब तक वो क्लीन नहीं हुआ हुआ, उसका ट्रीटमेंट नहीं हुआ हुआ, वो जिसे कहते हैं ट्रीटमेंट प्लांट से नहीं गुजरा, तब तक it's a very big challenge because उससे कई सारी बीमारियाँ हो सकती हैं। It may cause water pollution and soil pollution. वो क्या कर सकता है, वो वाटर पोल्यूशन कर सकता है या सॉइल पोल्यूशन कर सकता है, ठीक है। Both the surface water and ground water get polluted. Surface water और ग्राउंड वाटर दोनों पोल्यूट हो सकते हैं। सरफेस वाटर मतलब कहीं भी ओपन में, खुले में शौच किया, वहाँ से पानी उसके से पास हुआ और जहाँ भी मिक्स हुआ वो वाटर पॉल्यूट हो गया, प्लस वही पानी जाके बाद में नीचे चला गया तो ग्राउंड वाटर भी पॉल्यूट हो गया। Ground water is a source of water for wells, tubewell, spring and many rivers. यानी कि जो ग्राउंड वाटर होता है वो कई सारी चीज़ों का सोर्स होता है, यानी इन सारी जगहों में जो पानी आता है वो ग्राउंड वाटर से आता है। Thus it became the most common route for water borne diseases. तो ये बहुत ही कॉमन रूट है मोस्ट ऑफ द डिजीजेस के लिए। और दूसरी चीज़, they include cholera, typhoid, polio, meningitis, hepatitis and dysentery. ये सारी बीमारियाँ जो होता है ना खराब पानी, उससे हो सकती हैं। तो बहुत ही डायरेक्ट रिलेशनशिप है बिटवीन सैनिटेशन एंड डिजीज। अगर अच्छी फ-, अ, मतलब तरह से ये सारी चीज़ें होती हैं तो डिजीज़ होने के चांसेस कम होते हैं, और अच्छे से नहीं होती तो उतने ही ज़्यादा चांसेस हैं कि डिजीजेस होंगी और फैलेंगी, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। Now outline your role as an active citizen in relation to sanitation. आपको क्या करना है, आपको एक, आपको अपना रोल बताना है कि आप क्या कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं सैनिटेशन की या हम हेल्दी इन्वायरमेंट की बात करते हैं तो एक इंडिविजुअल का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इन्वायरमेंट को क्लीन रखने में और हेल्दी रखने में। जैसे कि you must realise your responsibility in maintaining the water sources in a healthy state. मतलब हमें खुद को पता होना चाहिए कि हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है वाटर सोर्सेज को मेंटेन रखने में और ढंग से रखने में, ठीक है। मतलब कि ऐसा नहीं सोचना है कि ये दूसरे का काम है, दूसरा करेगा, ये हमारी ड्यूटी है तो हमें भी देखना है। गुड सैनिटेशन प्रैक्टिसेस को एडॉप्ट करना चाहिए, लेना चाहिए। As an agent of change your individual initiative will make a great difference. मतलब कि हमारे खुद के जो इनिशिएटिव हैं वो काफ़ी डिफरेंस क्रिएट कर देंगे। Influence other with your energy, ideas and optimism. दूसरों को भी चीज़ें समझाओ। ऐसा नहीं है कि आप कोई चीज़ अच्छी करते हो तो you need to keep it to yourself.
आप दूसरों को भी वो चीज़ें बताओगे। A lot can be done if people work together, मतलब बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं अगर लोग साथ में काम करें। और हाँ, एक बहुत ही ग्रेट पावर है इन कलेक्टिव एक्शन, मतलब साथ में जो हम लोग करेंगे सब मिलके उसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि एक जने के करने से ऑटोमेटिकली अगर बहुत सारे लोग साथ में आएंगे तो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा on these things and these on these resources. Okay, so this was the like आपका क्या रोल है ये उस पे था। बाकी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिए। उसके अलावा आप क्या कर सकते हो, मेरे चैनल पे 7th क्लास की साइंस सोशल स्टडीज़ के तीनों सब्जेक्ट की इंग्लिश की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ जाके आप पढ़ सकते हो, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। NCERT को मैंने कवर किया हुआ है, उसके अलावा हर टॉपिक को, हर चीज़ को मैं अब धीरे-धीरे एक्सप्लेन भी कर रही हूँ, question - answers कवर कर रही हूँ, आप उनको भी देख सकते हो और बाकी क्लासेस के भी वीडियोज़ आप वहाँ पे देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाके। Thank you so much.